दोस्तों स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में मैं आपको कुछ बातों के ऊपर विशेष ध्यान आकर्षित कराना चाहूँगा। कई लोगों का क्वेरीज था, तो इन सभी बातों के ऊपर यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं और सारे क्वेरीज का मैं आपको यहाँ पे जवाब देने वाला हूँ, ठीक है। सबसे पहले बात तो भाई जो एनटीपीसी की वैकेंसीज है, चाहे फिर वो ग्रेजुएशन लेवल की हो या फिर ट्वेल्थ लेवल का जो लेवल टू और लेवल थ्री का पोस्ट हो, या फिर अपना ग्रेजुएशन जिसमें लेवल सिक्स और लेवल फाइव वाले पोस्ट दिए गए हैं, ठीक है। इस बार लेवल फोर का जो पोस्ट है दोस्तों वो नहीं दिया गया है। तो लेवल फाइव और लेवल सिक्स के अंदर ग्रेजुएशन वाला पोस्ट है और लेवल टू और लेवल थ्री के अंदर आपका जो है वो इंटरमीडिएट वालों के लिए पोस्ट दिए गए हैं, ठीक है। तो बात करते हैं भाई कि जो इस बार जैसे 2019 के अंदर हुआ था level wise exam, level two के लिए अलग से एग्जाम लिया गया था, थ्री के लिए अलग से लिया गया था, फोर फाइव और सिक्स के लिए भी अलग से यहाँ पे सी बी टी टू का जो है वो लिया गया था, ठीक है। तो इस बार जो है क्या यहाँ पे लेवल वाइज एग्ज़ाम कंडक्ट कराए जाएंगे या फिर केवल सी बी टी टू में एक ही एग्ज़ाम होगा, ठीक है। बाकी ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ कि टाइपिंग वाला कौन सा पोस्ट है और नॉन टाइपिंग किस में है, यानी कि डायरेक्टली किस में आपका ज्वाइनिंग होने वाला है, ठीक है। सी बैट किस में है, यानी कि जो अपना साइको टेस्ट होता है ये किस में आपका रहने वाला है, ठीक है। साथ में दोस्तों मैं आपको सेफ जोन के विषय में भी बताने वाला हूँ कि कौन सा सेफ जोन इस पर रह सकता है, किस जोन से सिलेक्शन के चांसेस इस बार जो है वो हंड्रेड परसेंट कह सकते हो, यदि आपका जो मेहनत है, आपका जो काबिलियत है, आपकी जो पढ़ाई के स्तर है वो एवरेज से थोड़ी सी ऊपर हो, ठीक है। भाई देखो इस बार तो एवरेज वालों के लिए तो पूछो मत, बहुत टफ कंपटीशन रहने वाला है। तो थोड़ा बहुत अगर आपका प्रिपरेशन अच्छा लेवल का है तो डेफिनेटली कुछ जोन ऐसे हैं, हैं यहाँ पे जहाँ पे आपके सिलेक्शन के चांसेस होते हैं, ठीक है। तो इन बातों के ऊपर मैं आपका ध्यान जो है वो आकर्षित कराने का प्रयास करूँगा। साथ में दोस्तों एक मैं आपको रफ आइडिया भी देने का प्रयास करूंगा कि सी बी टी वन का कट ऑफ क्या लगेगा और सी बी टी टू का कट ऑफ क्या लगने वाला है, ठीक है। तो सबसे पहले अगर थोड़ा सा कट ऑफ के ऊपर बात कर लेते हैं तो कट ऑफ की अगर जानकारी ले दोस्तों, तो जैसा आपको पता है कि सी बी टी वन आपका जो होगा वो आपका हंड्रेड मार्क्स का होगा, ठीक है, हंड्रेड मार्क्स का होगा। तो भाई एटलीस्ट आपको किसी भी जोन से आप यहाँ पे फॉर्म फिलअप करते हो, ठीक है, तो आपको एटलीस्ट मान के चलो कि sixty five to seventy score करने ही होंगे, ठीक है। ये आपका रॉ स्कोर होगा विदाउट नॉर्मलाइजेशन। भाई नॉर्मलाइजेशन के अंदर मैक्सिमम कैंडिडेट के तो मार्क्स बढ़ ही जाते हैं, हालांकि शिफ्ट पे डिपेंड करता है कि आपका शिफ्ट जो है वो कितना टफ रहा हो, ठीक है। तो आप मान के चलो कि रॉ स्कोर यदि सिक्सटी फाइव टू सेवेंटी आप लेके चलो, सेवेंटी फाइव तो ज़्यादा हो गया, सेवेंटी, ठीक है, सिक्सटी फाइव टू सेवेंटी के बीच में स्कोर करते हो तो डेफिनेटली आपके जो सिलेक्शन के चांसेस हैं सी बी टी टू के लिए हो जाते हैं, क्योंकि भाई सी बी टी टू में आपका पंद्रह गुना लिया जाएगा, ठीक है। सी बी टी टू में कितना गुना लिया जाएगा तो पंद्रह गुना यहाँ पे लिया जाएगा, जिस कारण से सिलेक्शन के चांसेस हो जाते हैं और एटलीस्ट आपको सिक्सटी फाइव टू सेवेंटी स्कोर करने होते हैं, ठीक है। वहीं दोस्तों सी बी टी टू की बात करें तो भाई सी बी टी टू के अंदर अगर जैसा कि आपको पता है टोटल एक सौ बीस मार्क्स का पेपर होने वाला है, ठीक है, एक सौ बीस मार्क्स का टोटल पेपर होगा। तो आप लेके चलो एटलीस्ट भाई इस बार वैकेंसीज काफ़ी कम है, अगर वैकेंसी बढ़ती है, ठीक है, वैकेंसी बढ़ती है तो जो है कट ऑफ का ऑब्वियस सी बात है कि जो क्राइटेरिया है वो कम होगा, लेकिन भाई फिर भी आप अगर स्टेशन मास्टर के लिए जाते हो, ठीक है, जो अपना एएसएम वाला पोस्ट है, ठीक है, इसके लिए जाते हो तो एटलीस्ट आपको सेवेंटी परसेंट स्कोर करना पड़ेगा, यानी कि बारह सत्ती चौरासी मार्क्स, ठीक है। चौरासी मार्क्स यदि सिक्योर करते हो तो आप एएसएम में जा सकते हो। बाकी भाई अगर आप गुड्स गार्ड, यानी कि जो अपना गुड्स गार्ड का पोस्ट हो गया, जी जी गुड्स गार्ड, या फिर आप जो है चीफ टिकट जो सुपरवाइज़र वाला पोस्ट आया हुआ है, इस बार नया पोस्ट क्रिएट किया गया है, ठीक है, chief commercial cum ticket clerk वाला पोस्ट हो गया, तो और साथ में जो टाइपिंग वाला पोस्ट है, junior accounts assistant cum typist, ये वाले सारे पोस्ट, ठीक है। तो देखो गुड्स गार्ड में अगर आप जाना चाहते हो या फिर ये chief commercial cum ticket clerk वाला पोस्ट है, यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा लेवल फाइव का पोस्ट थोड़ा सा, तब आपको एक आइडिया मिल पाएगा। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हो chief commercial cum ticket supervisor, station master, station master को तो मैंने एक आइडिया आपको रफली दे दिया। बाकी गुड्स गार्ड, ट्रेन मैनेजर आप कर सकते हो, junior account assistant cum typist और सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, ठीक है। इन पोस्ट के लिए जाना चाहते हो भाई तो डेफिनेटली यहाँ पे ट्रेन मैनेजर के लिए आपको कम से कम जो है वो 80 मार्क्स स्कोर करने ही पड़ेंगे, ठीक है। एटलीस्ट आपको 96 स्कोर करना पड़ेगा 120 में से, क्योंकि भाई देखो सीबीटी टू के अंदर नॉर्मलाइजेशन नहीं होगा। सीबीटी टू के अंदर यदि इस बार जो पेपर है वो एक ही होता है तब भी नॉर्मलाइजेशन जो है वो नहीं होने वाला है, ठीक है। तो एटलीस्ट आप 96 स्कोर कर लेना। बाकी भाई ये जो टाइपिंग वाला पोस्ट है, ठीक है, टाइपिंग वाला ये जो छियानवे मैं बता रहा हूँ, ये आपका chief commercial cum ticket supervisor का है और ट्रेन मैनेजर का यानी गुड्स गार्ड का है, ठीक है। तो एटलीस्ट आपको 80 परसेंट यहाँ पे स्कोर करने पड़ेंगे। भाई टाइपिंग वाले पोस्ट की बात करें तो यहाँ पे थोड़ा सा कम मार्क्स में सिलेक्शन आपका हो जाएगा, क्योंकि टाइपिंग जो है वो थोड़ा सा आ, कई लोग नहीं करते, इग्नोर कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो है वो कम कट ऑफ देखने को मिल सकता है, तो यहाँ पे आप लेके चलना कि कम से कम सेवेंटी परसेंट आपको स्कोर करने पड़ेंगे और एटलीस्ट आपको एटी फोर के अंदर सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। देखो ये मैं आपको जेन्युइन बता रहा हूँ, पिछले साल का कट ऑफ और साथ में 2015 का कट ऑफ का जो रेंज रहा था इसके अनुसार से और इस बार वैकेंसी को देखते हुए मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो भाई इन बातों को आपको ध्यान रखना है, ये कट ऑफ का मैंने रेंज बता दिया, ठीक है। अब थोड़ा सा देखो कट ऑफ जो है ना वो आपका यहाँ पे जोन के ऊपर भी डिपेंड करता है, ठीक है। कुछ जोन ऐसे होते हैं जहाँ पे कट ऑफ जो है वो अप्रॉक्स में सेवेंटी सिक्सटी फाइव तक गया हुआ है, ठीक है। 2019 की बात करें तो भाई यहाँ पे 65 तक में भी कई सारे जोन में सिलेक्शन हुए हैं जो कि जेन्युइन है दोस्तों, ठीक है। आप चेकआउट भी कर लेना, ठीक है। बाकी कुछ जोन ऐसे भी रहे हैं जहाँ पे भाई पूछो मत यार 90 परसेंट तक भी सिलेक्शन हुआ है, 85 परसेंट तक भी सिलेक्शन हुआ है, ठीक है। तो जोन के ऊपर भी आपका वेरी करता है कट ऑफ कितना जाएगा। तो देखो सबसे सेफ जोन के ऊपर अगर बात करें तो सेफ जोन बताने से पहले तो मैं आपको ये इंडिकेट करवाना चाहूँगा कि सबसे पहले आप जो है ना अपना कैटेगरी देख लेना, ठीक है। ओबीसी आप हो तो ओबीसी देख लेना और ओबीसी का सीट देखना, ठीक है।
ओबीसी का सीट देख लेना। और साथ में दोस्तों ये भी आपको देखना है, क्या देखना है तो आपको देख लेना है कि आपका जो मेडिकल स्टैंडर्ड है, ठीक है, मेडिकल स्टैंडर्ड ये कौन से मेडिकल स्टैंडर्ड के अंदर आप आ रहे हो और उसकी वैकेंसीज कितनी है, ठीक है। अपना आई साइट एक बार चेक करवा लेना, मेडिकल स्टैंडर्ड चेक करवा लेना, ठीक है। और आप जिस भी मेडिकल स्टैंडर्ड के हो उसकी वैकेंसी वहाँ पे है भी या फिर नहीं है, ठीक है। जैसे मान लो कि आपका मेडिकल स्टैंडर्ड सी टू का है, ठीक है, तो भाई सी टू का मान लो मेडिकल स्टैंडर्ड है तो इसमें आपका जो junior account assistant cum typist वाला पोस्ट ये आपके जोन में है या फिर नहीं, तो इन बातों के ऊपर आपको ध्यान रख लेना है, तभी जाकर के आप जो है अपना जोन को सेलेक्ट कीजिएगा, ठीक है। हालांकि यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि कितना एक सेफ जोन रह सकता है, कुछ जोन मैं आपको इंडिकेट करवा देता हूँ, ठीक है। अब देखो अगर सेफ की बात करें तो आप चेन्नई की ओर प्रेफर कर सकते हो, ठीक है, चेन्नई की ओर प्रीफर कर लीजिएगा, ठीक है। चेन्नई के अलावा आप गुवाहाटी की ओर प्रीफर कर लीजिएगा, ठीक है, गुवाहाटी की ओर प्रेफर कर लीजिएगा। भाई देखो पेन से मैं लिख रहा हूँ तो ये सही से लिखा नहीं रहा है, मैं बोल रहा हूँ वो आप ध्यान से सुनते जाना, ठीक है। चेन्नई हो गया, गुवाहाटी हो गया, फिर भाई आप जो है वो बेंगलोर को प्रीफर कर सकते हो, ठीक है, बेंगलोर के ऊपर प्रीफर कर सकते हो। साथ में मुंबई जोन को भी आप प्रीफर कर सकते हो, ठीक है, मुंबई जोन को प्रीफर कर सकते हो। और मैं एक जोन और इंडिकेट करवा देता हूँ आपको ताकि थोड़ा सा सेलेक्ट करने में सहूलियत हो जाए कि अहमदाबाद आप लेके चलो, ठीक है, अहमदाबाद। तो देखो पांच जोन मैंने आपको बताया जो कि काफ़ी सेफ है दोस्तों, आप यहाँ पे जा सकते हो, ट्राई कर सकते हो, लेकिन फिर से आपको वही बात ध्यान रखनी है कि आपका सीट कितना है, आप किस मेडिकल स्टैंडर्ड को फॉलो करते हो, उस मेडिकल स्टैंडर्ड के अंदर आपका जो आई साइट है वो है भी नहीं, आपका है या फिर नहीं, ठीक है, यानी नियर विज़न, डिस्टेंट विज़न, ये सारे आप क्वालिफाई कर रहे हो या फिर नहीं कर रहे हो, तो इन बातों का आपको ध्यान रख लेना है, ठीक है। अपना मेडिकल स्टैंडर्ड को एक बार चेकआउट जरूर कर लीजिएगा, इसके अकॉर्डिंग अपनी वैकेंसीज को भी एक बार चेक जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये बात भी है मैं आपको क्लियर कर दिया हूँ, ठीक है। अब देखो एक बात और मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा, काफ़ी लोगों का क्वेरी था, जैसा दोस्तों 2019 का जो एनटीपीसी का प्रोसेस था दोस्तों, जिसमें आपका सी बी टी वन लिया गया था, ठीक है, सी बी टी वन का पेपर लिया गया था और सी बी टी वन के पेपर के बाद जो है सी बी टी टू का जो पेपर हुआ था उसमें लेवल वाइज हुआ था, ठीक है। सी बी टी टू का जो पेपर हुआ था उसमें लेवल वाइज हुआ था, level wise in the sense कि लेवल टू के लिए अलग पेपर लिया गया था, लेवल थ्री, लेवल फोर, फाइव, six के लिए अलग अलग पेपर लिया गया था, ठीक है। तो इस बार क्या इसी प्रकार से होने वाला है या फिर केवल सी बी टी टू में एक ही एग्जाम होगा, ठीक है। तो देखो इस बार मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। देखो सी बी टी वन के लिए भी आपका सिंगल पेपर होगा, ठीक है, वन के लिए भी सिंगल पेपर और टू के लिए भी भाई सिंगल पेपर होने वाला है, ठीक है। इस बार आपका सिंगल पेपर होगा, लेवल वाइज पेपर नहीं होगा, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। ऐसा इसलिए होगा क्योंकि इस बार जो पेपर हुआ है, आ, इस बार जो एनटीपीसी की वैकेंसी निकाली गई है वो आपका इंटरमीडिएट लेवल पे और ग्रेजुएशन लेवल पे अलग-अलग निकाला गया है, ठीक है। तो देखो ग्रेजुएशन वालों के लिए एक ही पेपर होगा सी बी टी टू का और सी बी टी वन का भी उसी प्रकार से इंटरमीडिएट वालों का भी सी बी टी वन का और सी बी टी टू का एक ही पेपर होने वाला है। सी बी टी वन का भी एक पेपर और सी बी टी टू का भी एक पेपर, ठीक है। अब देखो इतना हो जाने के बाद यहाँ पे कुछ और कंडीशंस हैं, जैसे यहाँ पे कुछ टाइपिंग वाले पोस्ट हैं, ठीक है, टाइपिंग वाला पोस्ट है और कुछ साइको वाला पोस्ट है, ठीक है, साइको वाला पोस्ट है। तो भाई जो स्टेशन मास्टर है ना, एएसएम जो है ना भाई, उसके अंदर आठ गुना कैंडिडेट का सिलेक्शन होता है और टाइपिंग वाली पोस्ट में भी आठ गुना कैंडिडेट का सिलेक्शन होता है, ठीक है। तो सी बी टी टू के बाद टाइपिंग वाला पोस्ट में आपको टाइपिंग देना पड़ेगा और साइको वाला पोस्ट यानी कि जो स्टेशन मास्टर है इसके लिए भी, इसके लिए भी आपको यहाँ पे साइको टेस्ट देना पड़ेगा, ठीक है। तो ये दो पोस्ट ऐसे हैं जहाँ पे आपको जो है वो साइको और टाइपिंग देनी होगी। वहीं भाई कुछ पोस्ट ऐसे हैं जैसे ग्रेजुएशन में आपका इस बार जो निकला हुआ है chief commercial cum ticket clerk, ठीक है, टिकट क्लर्क या टिकट सुपरवाइजर, ठीक है। यहाँ पे देख लो, मैं आपको इंडिकेट करवा देता हूँ यार ताकि क्लियर हो पाओ आप। देखो यहाँ पे जो पोस्ट देख रहे हो chief commercial cum ticket supervisor, उसके आ, उसके बाद गुड्स ट्रेन मैनेजर और एक इंटरमीडिएट लेवल में है कमर्शियल कम टिकट क्लर्क, ठीक है, CCTC commercial cum ticket clerk. भाई तीन पोस्ट ही ऐसे हैं जहाँ पे आपको सीबीटी टू के बाद डायरेक्ट ज्वाइनिंग मिलता है आपके मार्क्स के आधार पे, आपके मार्क्स के मेरिट के आधार पे, ठीक है। कौन कौन से भाई? Chief commercial cum ticket supervisor, train manager और सीसीटीसी यानी कमर्शियल कम टिकट क्लर्क, ठीक है, जो कि लेवल थ्री का पोस्ट है। ये तीन पोस्ट ही ऐसे हैं जहां पे डायरेक्टली आपको ज्वाइनिंग मिल जाता है बिना कोई झंझट के, आ, बिना कोई टाइपिंग दिए हुए, बिना कोई साइको दिए हुए, ठीक है, डायरेक्टली आपको ज्वाइनिंग मिल जाएगा आपके मार्क्स के आधार पर, सीबीटी टू के मार्क्स के आधार पे। तो भाई ये ऑलमोस्ट मैंने आपको बताने का प्रयास किया है, आ, सारी जानकारी देने का प्रयास किया है। फिर भी किसी भी प्रकार का कोई क्वेरीज हो, डॉट हो, तो भाई कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ दिएगा। आगे मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद।